परिचय हलो दोस्तों, आप लोगों को अपनी पढ़ाई में खुब मज़ा आ रहा होगा। मैं एक तोहफे के रूप में जूस की ये बोतल आपके लिए लाया हूँ। आप बता सकते हैं कि इस जूस से कितने गलास भर जाएंगे। चलिए पता लगाते हैं। इस बोतल के जूस से हम चार गलास भर सकते हैं। आओ सीखें। उन पात्रों की तुलना करना जिनमें अलग-अलग मात्रा में लिक्विड यानी तरल आता है। अलग-अलग मात्रा वाले तरल को रख सकने योग्य पात्रों को बढ़ते या घटते क्रम में लगाना। ख्रमता को समझना ये एक चमच है। अब मैं इस चमच को दूद से भरूँगा। देखते हैं इस चमच को भरने के लिए दूद की कितनी बूंदों की जरूरत होगी। ये मैंने डाली पहली बूंद और ये है चमच में दूद की दूसरी बूंद। लेकिन चम्मच तो अब भी खाली है। चलिए चम्मच में एक और बूंद डालते हैं और अब मैंने डाली चौती बूंद। अब चम्मच भर गई है। यानि चम्मच को भरने के लिए दूद की चार बूंदों की जरूरत है। अलग-अलग पात्रों की क्षमता। हमारे पास तीन अलग-अलग बर्तन और एक जग है। हम जग से इन तीन बर्तनों में पानी भरेंगे। चलिए शुरुवात पहले बर्तन से करते हैं। एक, दो, और तीन। यहां हमने देखा कि पानी के तीन जगों से पहला बर्तन भर जाता है। आईए अब दूसरा बर्तन भरते हैं। एक, दो, तीन, और चार। देखिए, बाल्टी भर गई। यानि यह बाल्टी चार जग पानी से भर जाती है। अब आईए तीसरा बर्तन भरें। एक, और दो। इस बर्तन को दो जग पानी ने भर दिया। अलग-अलग बर्तनों की ख्षमता। दोस्तों, हमने देखा कि बर्तन नमबर एक, तीन जग पानी से भर गया। बर्तन नमबर दो, चार जग पानी से भर गया। और बर्तन नमबर तीन को भरने के लिए दो जग पानी की ज़रूरत पड़ी। इसका मतलब बर्तन नमबर तीन में सबसे कम पानी है और बर्तन नमबर दो में सबसे ज्यादा पानी है दो बर्तनों की तुलना सैम दूद की एक बोतल लाया है क्या वह इस बोतल को एक गिलास में खाली कर सकता है? वह बोतल से निकले दूद से गलास को भर देता है देखिए, दूद अब भी बोतल में मौजूद है वह एक और गलास लेता है और बाकी बचे दूद को उसमें डाल देता है देखिए, अब बोतल खाली है इस तरह सैम दूद की इस बोतल को दो गलासों में खाली कर सकता है क्या हम इस बोतल को एक जग में खाली कर सकते हैं? आईए देखते हैं जग को दूद से भरिए बोतल खाली है हम इस बोतल को एक जग में खाली कर सकते हैं क्रम में लगाना दोस्तों, हमारे पास तीन अलग-अलग बर्तन है किस बर्तन में सबसे कम पानी है? हाँ, आपने सही बताया, बाउल में सबसे कम पानी है किसी जार में बाउल के मुकाबले ज्यादा पानी होता है और किसी बर्तन में बाउल और जार के मुकाबले और भी ज्यादा पानी होता है अब इन बर्तनों को बढ़ते हुए क्रम में लगाते हैं बाउल का नंबर सबसे पहला है क्योंकि इसमें सबसे कम पानी आता है इस कतार में दूसरा नंबर जार का है क्योंकि इसमें बाउल से ज़्यादा पानी आता है आखर में हम बर्तन को रखेंगे क्योंकि इसमें बाउल और जार दोनों से ज़्यादा पानी आता है हमने क्या चर्चा की? हमने तरल वाले बर्तनों की तुलना करना सीखा हम बर्तनों में मौजूद तरल की अलग-अलग मात्रा के हिसाब से उन्हें एक कतार में लगा सकते हैं